हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज का ये नया वीडियो में आपका बहुत सारा स्वागत है। मेरा नाम है गोपाल। तो दोस्तों आज का इस वीडियो में हम दो चीजों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला है व्यू पेजर। ये जो एक्टिविटी है दोस्तों, इसका एकदम आसान तरीके से, इजी तरीके से ये मैं आपको बना के दिखाऊंगा sketchware pro में। viewpager activity को आप किस तरीके से सीख सकते हैं ये मैं आपको डिटेल्स के साथ मैं आपको बताऊंगा। और जो दूसरा है दोस्तों वो है, आप यहाँ पर देखिए, मैं आपको यहाँ पर एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो दिखा रहा हूँ दोस्तों। जो प्ले स्टोर में जो स्क्रीन शॉट होता है ना, ऐप का स्क्रीन शॉट होता है ना, आप यहाँ पर देखिए, कोई भी एक स्क्रीन शॉट के ऊपर अगर आप क्लिक करते हैं तो वो व्यू पेजर में चला जाता है। वहां पर दोस्तों आप स्वाइप अप करके जो है आप इमेजेस को देख सकते हैं, ठीक है। ये जो एक्टिविटी है दोस्तों, इस पर मेरे को कमेंट आया था, इसीलिए मैं आपको बना के दिखाऊंगा sketchware pro में। ये दो चीज आज का इस वीडियो में कंप्लीट तरीके से दोस्तों मैं आपको करके दिखाऊंगा sketchware pro में। तो वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बिना स्किप करके वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखिएगा। तो चलिए दोस्तों आज का इस वीडियो को स्टार्ट मारते हैं।
दोस्तों आप यहाँ पर देखिए, जाते वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसीलिए दोस्तों यहाँ पर मैं प्रोजेक्ट फाइल जो है पहले से ही यहाँ पर मैंने बना के रखा है दोस्तों। आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये रहा व्यू पेजर दोस्तों, जो है आपको इसका जो विडगेट है दोस्तों आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक छोटा सा इमेज भी लगाया गया है, इससे आप समझ सकते हैं ये व्यू पेजर कैसा होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने एक टेक्स्ट व्यू दिया है, अ, क्योंकि डाटा को समझने के लिए दोस्तों ये जो है इसका डाटा है दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है डाटा है, अ, जो मैं यहाँ पर बना के रखा है दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप समझ लीजिए ये जो डाटा है ये फायरबेस डाटाबेस का डाटा है दोस्तों, ठीक है। किसी का भी डाटा है दोस्तों, यहाँ पर मैंने उसको लिस्ट जो यहाँ पर है मैंने इसको बनाया है दोस्तों, आप देख सकते हैं। ये जो है लिस्ट मैंने लिया है, उसके बाद एक वेरिएबल लिया है दोस्तों मैप से, ये है लिस्ट मैप दोस्तों, आप देख सकते हैं। उसके बाद ये जो है ये मैप करके दोस्तों मैं एक यहाँ पर, अ, जो है एक वेरिएबल यहाँ पर मैंने ऐड किया है और ये जो है मैंने बनाया है दोस्तों, आप देख सकते हैं। बाकी ये प्रोजेक्ट, अ, फाइल दोस्तों आपको मिल जाएगा, पहले आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देख लीजिए। और यहाँ पर टेक्स्ट व्यू वन में मैंने इसको सेट किया है पूरा का पूरा डाटा को समझने के लिए। और ये जो व्यू पेजर वन है इसको मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ दोस्तों, कस्टम व्यू डाटा के साथ इसको मैं सेट कर रहा हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं set pager custom view data.
ठीक है। उसके बाद दोस्तों ये बाद में हम इसके बारे में बात करेंगे दोस्तों, तो इसे, इसे तो दोस्तों जो है हम एग्जिट करते हैं। उसके बाद दोस्तों हम जो है यहाँ पर इसका पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर कस्टम व्यू देख सकते हैं, व्यू में गया है दोस्तों, और हमारा जो कस्टम व्यू कहाँ पर है, यहाँ पर है दोस्तों। ये रहा हमारा कस्टम व्यू है दोस्तों। आप इसको अपने तरीके से बना सकते हैं ईजिली। तो मैं बस आपको एग्जाम्पल के लिए दिखा रहा हूँ दोस्तों। और यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं on bind custom view, viewpager का जो है बाइंड कस्टम व्यू जो है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इमेज व्यू वन में सेट किया गया है फ्रॉम यूआरएल, इमेज का जो यूआरएल है वो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं पोजीशन आईएमजी और लिस्ट में, ठीक है। ये आपका वैल्यू ऐड किया गया है। उसके बाद दोस्तों हम चलते हैं कंपोनेंट में। दोस्तों यहाँ पर नेटवर्क कनेक्शन, इंटरनेट का हमें जरूरत पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि इमेज वगैरह जो है लोडिंग होने के लिए इंटरनेट कनेक्शन का जरूरत पड़ेगा। और बाकी दोस्तों उसके बाद मैं जो है आपको ये प्रोजेक्ट फाइल रन करके इंस्टॉल करके दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ, ताकि आपको बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ में आए, ठीक है। और ये जो प्रोजेक्ट फाइल है ना दोस्तों, आप इसको जरूर डाउनलोड कीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। वीडियो का डिस्क्रिप्शन में इसका प्रोजेक्ट फाइल का downloading link दोस्तों दिया गया है, ठीक है। आप जो है इसे डाउनलोड कीजिए और चेक कीजिए दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं बिल्डिंग APK, तो हमारा जो APK है यहाँ पर बिल्ड सक्सेसफुली हो चुका है। हम इसको बाद में इंस्टॉल करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको जो है इसको जो है आपको इसे जो है दोस्तों ऑन कर लेना है इसका ऐप कंपोनेंट को। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप जो है बिल्ड सेटिंग में जाइए, आप कुछ इस तरह का सेटिंग कर सकते हैं आपका जरूरत के हिसाब से। और अभी दोस्तों हम जो है इस प्रोजेक्ट फाइल को रन करते हैं, सॉरी दोस्तों इंस्टॉल करते हैं। चलिए ओपन करते हैं दोस्तों। दोस्तों ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर आप देख सकते हैं जो डाटा है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। मैं बस आपको एग्जांपल समझाने के लिए यहाँ पर ये दिया गया है। और दोस्तों ये कुछ व्यू पेजर है, आप यहाँ पर देख सकते हैं व्यू पेजर है दोस्तों, कुछ इस तरह का है। दोस्तों आप कोडिंग की मदद से या फिर कस्टम ब्लॉक दिया गया है उसका मदद से दोस्तों आप इसका स्टाइलिश को चेंज कर सकते हैं। ये कुछ घूम फिर के आएगा, ठीक है, आप इसका स्टाइलिश को चेंज कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों हम उसमें काम नहीं करेंगे, मैं बस आपको ये व्यू पेजर कैसा काम करता है वो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, ये viewpager activity के बारे में, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है हमारा चार इमेज है, आपको मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ दोस्तों। यहाँ पर जो है हम total four, sorry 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 दोस्तों, यहाँ पर जो है हम टोटल फोर इमेज को हम यहाँ पर, यहाँ पर ऐड किया है। One two three four image को हम यहाँ पर ऐड किया है दोस्तों। आप चाहे तो बाकी इमेज को भी आप ऐड कर सकते हैं जितना मर्जी, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो है पोजीशन बाई पोजीशन यहाँ पर जीरो है, ये zero one two three total हमने पास दोस्तों फोर इमेज यहाँ पर लोडिंग हो चुका है बिल्कुल अच्छे तरीके से दोस्तों, आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जो है प्ले स्टोर में जैसा था ना, प्ले स्टोर में जो मैं आपको बताया था, बता रहा था, जो स्क्रीनशॉट होता है दोस्तों वो भी, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर टोटल हमने four one two थ्री और ये फोर स्क्रीनशॉट का दोस्तों इमेज जो है हमने यहाँ पर लगाया गया है। दोस्तों यहाँ पर जो है मैंने स्क्रॉल व्यू का आप यहाँ पर ये देख, देख सकते हैं, ये स्क्रॉल व्यू का मैंने इस्तेमाल किया है। आप इसका पर क्लिक करके दोस्तों आप जो है यहाँ पर देख सकते हैं कौन कौन सा इस मतलब विडगेट का इस्तेमाल मैंने कहाँ कहाँ पर किया है, आप भी देख करके दोस्तों कर सकते हैं, ईजी है, ठीक है। उसके बाद इस इमेज को लोडिंग करने के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पर ऑन क्रिएट में चार इमेज को ही मैंने जो वहाँ पर है वो मैं यहाँ पर भी दिया है, आप देख सकते हैं दोस्तों सेम लिंक है। उसके बाद दोस्तों जब भी आप इस इसका इमेज का ऊपर क्लिक करेंगे ना, जब भी इमेज का ऊपर आप क्लिक करेंगे तो ये इंटेंट आपको लेके जाएगा होम एक्टिविटी में, और ये की है, उसके बाद ये वैल्यू जो है ये जीरो है, आप दोस्तों देख सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों इसका जो है आप देख सकते हैं, एक बाई एक मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका आप की देख सकते हैं, वैल्यू थ्री है, इंटेंट आप देख सकते हैं सेम है, ठीक है, ईजी है दोस्तों। इस तरीके से zero zero one two three four five जितना भी आपका काउंटिंग जाता है आप कर सकते हैं। पोजीशन का वैल्यू है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों हम इंटेंट में चलते हैं, ऑन क्रिएट में चलते हैं दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो है हमारा जो व्यू पेजर है, यहाँ पर हमने जो की की में जो वैल्यू था जीरो है, वन है, टू है, जो कुछ भी आपका नंबर है वो यहाँ पर सेट हो जाएगा और उसी इमेज को यहाँ पर सबसे पहले शो करेगा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको ये जो है दोबारा इंस्टॉल करके दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। दोबारा दोस्तों मैं इसको बिल्ड करके दोस्तों इंस्टॉल करके दोस्तों मैं आपको ये प्रोजेक्ट फाइल एकदम कंप्लीट प्रोजेक्ट फाइल है दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। इस वीडियो में हमने दो एक्टिविटी के बारे में बात किया, एक है ये आप देख सकते हैं, ये वाला एक है और एक है दोस्तों व्यू पेजर, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर मैं इस इमेज को क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर भी वही सेम इमेज यहाँ पर भी आएगा। और दोस्तों और एक बात मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है जूम इन जूम आउट भी हो रहा है। और ये आप कैसे कर सकते हैं दोस्तों, ऐसे बहुत सारे तरीका है इमेज को जूम करने का, जूम इन जूम आउट करने का, जो जूम इन जूम आउट करने का जो एक्टिविटी है दोस्तों, ऐसे बहुत सारे तरीका है। जो एक सिंपल सा ईजी तरीका है दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, आप, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसको जो है मैंने कॉन्वर्ट किया है गिटहब, ये जो है इसको आप, अगर आप गूगल में सर्च करेंगे ना तो आपको पूरा का पूरा जानकारी मिल जाएगा फोटो व्यू के बारे में। इसका एक लाइब्रेरी है दोस्तों, आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है। आप जो है गिटहब से जाके आप पता कर लीजिए, आप गूगल में सर्च कीजिए, आपको गिटहब में मिल जाएगा, वहां पर आपको सारा जानकारी आपको मिल जाएगा। ईजी है दोस्तों, यहाँ पर आपको एक लाइब्रेरी मिलेगा, मैं आपको दोस्तों दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये फोटो व्यू का we two point three point zero है, इसका लेटेस्ट वर्जन है। अगर आपका कोई लेटेस्ट वर्जन आ जाता है तो आप उसको भी यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं, ईजी है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, इसको मैं बैक करता हूँ, अगर मैं इस इमेज को ओपन करता हूँ दोस्तों, ये उसी इमेज को ही ओपन कर रहा है। आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, जैसे प्ले स्टोर में ऐसा होता है ना, बिल्कुल वैसा ही है दोस्तों, आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए, अगर मैं आ, ये पहले वाला को ओपन, यहाँ पर ओपन होता है, आप इसको जूम कर सकते हैं, जूम आउट कर सकते हैं दोस्तों, जैसा मर्जी आप वैसा ही कर सकते हैं दोस्तों। आप इसको और भी अच्छे से बना सकते हैं। ये बस एक एग्जाम्पल था दोस्तों, आपको समझाने के लिए ये बस एक एग्जाम्पल था, जो ये जो एक्टिविटी है आप किस तरीके से बना सकते हैं और ये व्यू पेजर जो है आप किस तरीके से बना सकते हैं। तो दोस्तों ये बस एग्जाम्पल था।
तो समझाने के लिए ये प्रोजेक्ट फाइल एक एग्जाम्पल है, ठीक है। बाकी दोस्तों आप इस प्रोजेक्ट फाइल को डाउनलोड कीजिए, खुद ही चेक कर लीजिए, आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा, क्योंकि बिल्कुल इजी तरीके से बनाया गया है और दिखाया गया है, ठीक है। जरूर डाउनलोड कीजिए दोस्तों और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। घंटी बटन को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर दीजिएगा हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके, ठीक है, ताकि मैं जब भी कोई नया इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए अपलोड करूं तो आपको तुरंत ही नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है ना तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। कोई भी क्वेश्चन है आपका, कोई भी सवाल है तो जरूर कमेंट कीजिए, ठीक है, आप कमेंट कीजिए। और दोस्तों इस वीडियो को अपना दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही दोस्तों, बाय बाय।